Hi everyone and welcome back to Let's Crack CUET UG. I am Poorva Choudhary, your political science educator at Unacademy. आज की वीडियो में हम जानेंगे क्या है हमारा DU admission process, क्या हमारा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस रहेगा delhi university तक पहुंचने में, कैसे हम अपनी ड्रीम यूनिवर्सिटी में एक सीट हासिल कर सकते हैं। बहुत ही सिंप्लीफाइड तरीके से मैं आपको ये प्रोसेस समझाऊंगी, बिल्कुल नहीं घबराना है, बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहली और बेसिक चीज जो है वो ये है कि अब cuet के थ्रू delhi university में एडमिशन होता है। cuet है कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट जो NTA national testing agency करवाती है। क्लियर है? तो इसके लिए आपको फॉर्म भरना पड़ता है। तो सबसे पहला स्टेप है cuet का रजिस्ट्रेशन करना। इस वेबसाइट पे जाके आप रजिस्टर कर सकते हैं। अभी तक तो सबने कर ही दिया होगा because now the registration is closed, right. अब सेकेंड स्टेप आता है जहां पे आप अपना cuet दे के आते हैं। The exam computer based test mode में बेसिकली आपको एक सेंटर अलॉट होता है, वो वहां पे बहुत सारे कंप्यूटर्स होते हैं, आपको एक कंप्यूटर अलॉट किया जाता है और वहां पे आप टेस्ट देते हैं। सो कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन होगा। cuet जब दे देंगे तो उसी के आसपास डेट निकलती है DU CSAS portal की। delhi university का एक पोर्टल खुलता है, जैसे पहले NTA का cuet वाला पोर्टल था, अब delhi university का एक पोर्टल खुलता है। अभी जो इसकी एस्टिमेटेड डेट आ रही है 2023 के लिए, वो ट्वेंटिएथ मई आ रही है कि ट्वेंटिएथ मई से हमारा DU CSAS portal open होगा। CSAS क्या है? Common common seat allocation system. Clear है कि आपको delhi university में अगर जाना है तो आपको यहां पे भी रजिस्टर करना होगा। अब रजिस्टर के बाद क्या होगा, आपको अपने पसंदीदा कोर्स और कॉलेज की एक प्रेफरेंस लिस्ट डालनी पड़ेगी कि भैया आप ऐसे समझिए कि आपको चॉइस दे दी गई है, आपको रैंकिंग करनी है कि नंबर वन पे मैं इस कॉलेज में जाऊंगा, इस कोर्स में, नंबर टू में मैं इसमें, ऐसे करके आप अनलिमिटेड जितनी भी यूनिवर्सिटीज के लिए एलिजिबल हैं आप लगा सकते हैं। सो ये प्रेफरेंस लिस्ट जब आप भरेंगे तो इसी के बेसिस पे आपकी रैंक और आपके नंबर के अनुसार आपको एलोकेशन मिलेगी। भाई इसमें आपकी कैटेगरी भी मायने रखती है, जनरल से है, ईडब्ल्यूएस है, एस सी एस टी है, स्पोर्ट्स कोटा है। सो एलोकेशन इस सब के बेसिस पे, इसी के जो आपने प्रेफरेंस लिस्ट फिल करी है with respect to your marks in CUET, उसके हिसाब से आपको एलोकेशन होगी। इधर DU CSAS portal पे, cuet वाले पोर्टल पे आप कुछ भी नहीं होगा। क्लियर है? फिर आपको जब एलोकेशन मिल जाती है, इसकी भी लिस्ट निकलती है। पहले आपको ये समय दिया जाता है कि आप आ, अपनी कॉलेज प्रेफरेंस लिस्ट डाल दें। उसके बाद लिस्ट हम इसको बोलते हैं, आ, दो से तीन बार एलोकेशन होती है।
ठीक है, तो पहली बार अगर आपको मिल गया, फॉर एग्जाम्पल पहली बार में बात करें आपको फिफ्थ रैंक का कॉलेज मिला जो आपकी फिफ्थ प्रेफरेंस पे था, क्लियर है। तो अब आपको इस काउंसलिंग प्रोसेस में पार्ट लेने के लिए फी तो भरनी पड़ेगी, एक बेसिक फी भरनी पड़ेगी, राइट। अब आपके पास ऑप्शन आएगा, आपको फ्रीज करना है इसी कॉलेज में, आपको आ, अपनी सीट को मतलब फ्रीज कर देना है, बुक कर देना है कि आप इसी कॉलेज में जाना चाहते हैं, या फिर आप अपग्रेड करना चाहते हैं, या फिर आपको लग रहा है कि भैया दूसरी लिस्ट में या तीसरी लिस्ट में मेरा हो सकता है थर्ड प्रेफरेंस या सेकंड प्रेफरेंस वाले कॉलेज में नंबर आ जाए, तो आप अपग्रेड पे क्लिक तो आप अपग्रेड पे क्लिक कर देंगे। तो ये है फ्रीज और अपग्रेड का फंडा, क्लियर है। बहुत इजी है, बिल्कुल नहीं घबराना है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होगा। जैसे ही नोटिफिकेशंस आएंगी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। सो मेक श्योर आप हमारे साथ जुड़े रहें, because इस तैयारी में हम साथ हैं। अब इसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहूंगी चैनल पे बहुत सारे अमेजिंग टीचर्स हैं जो हर एक सब्जेक्ट ले रहे हैं। I am taking up political science, आपको line by line NCERT explanation मिल जाएगी, जाके प्लेलिस्ट सेक्शन चेक करिए, उसमें सब कुछ ऑर्गेनाइज तरीके से आपको मिल जाएगा, सब्जेक्ट वाइज, एजुकेटर वाइज, जिससे भी आप पढ़ना चाहते हैं आप एमसीक्यूज लगाइए, एक्सप्लेनेशंस देखिए और इन सारे रिसोर्सेज का बहुत अच्छे से यूज करिए। और साथ ही साथ मैं बोलना चाहूंगी cuet एक एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट होता है, तो यहाँ पे कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, reading the question carefully and then attempting the answer. So make sure कि आप तैयारी बहुत अच्छे से बूस्ट कर रहे हैं। You can also go for our plus subscription, सारी ही डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां पे हम एक बहुत पॉकेट फ्रेंडली रेट पे बहुत सारे स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं फॉर cuet। आपको Humanities, Commerce और Science सारे ही डोमेन्स में, साथ ही साथ लैंग्वेज और जनरल टेस्ट का कॉम्बो ले, कॉम्बो बना के भी आप ये Subscription ले सकते हैं। You can use the code CUET100 for the same अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो। Thank you so much. I hope बहुत इजीली मैंने आपको सब कुछ समझाने की कोशिश करी, और अगर कोई डाउट्स है, कोई भी प्रॉब्लम्स है, आप कमेंट्स में मुझ-, मुझसे पूछ सकते हैं। So guys, that is it for our, uh, short and simple video, जहां पे मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर बताया DU admission process का, DU counselling process का। Let's crack it. I'll see you in the next video.